नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। कन्या राशि वालों, मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि अब 8 नवंबर से राजा जैसी ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा। माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपको अनेकों प्रकार की बड़ी बड़ी खुशखबरी और बड़ी बड़ी सफलताएँ मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से अब आपके जीवन में कुछ ऐसे बड़े चमत्कार होंगे, कुछ ऐसी बड़ी बातें होंगी, कुछ ऐसे बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, वो बड़ी खुशखबरी कौन कौन सी है, इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें और इस वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी इस वीडियो को मिस ना करें, क्योंकि यह वीडियो कन्या राशि के जातकों आपके लिए बहुत ही खास और महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आने वाले समय में आपके लिए कैसा रहेगा। दोस्तों, कन्या राशि के जातकों, आजकल के इस महंगाई भरे दौर में कौन नहीं चाहता कि उसके पास धन की कमी हो। हर किसी की एक ही चाहत होती है कि उसके पास सभी इच्छाएं पूरी करने के लिए ढेर सारा धन हो, और जब ढेर सारा धन होगा तो कन्या राशि के जातकों ऐसो आराम की ज़िंदगी भी होगी। यदि बहुत सारा नहीं हो तो कम से कम इतना धन हो कि वह अपना गुजारा कर सके। आज लोगों की ज़िंदगी में अगर रुपया पैसा नहीं है तो घर के बुरे हालात हो जाते हैं, उन्हें गरीबी का मुंह देखना पड़ता है। और आपके पास धन है तो हर क्षेत्र में कामयाबी मिलती है और घर में खुशियाँ छाई रहती हैं। आपके सारे बिगड़े हुए काम बनने लगते हैं। धन पाने के लिए लोग कड़ी मेहनत करते हैं। कुछ लोग छल कपट के द्वारा जल्द से जल्द धन कमाने की कोशिश करते हैं, लेकिन अमूमन लोगों की यही शिकायत होती है कि उनके पास धन आता है और जल्द चला भी जाता है। इसलिए कहा जाता है कि धन सदैव ईमानदारी से कमाना चाहिए, क्योंकि वही धन हमारे सही काम आता है। दोस्तों, देवी लक्ष्मी जी को धन की देवी कहा जाता है और कहा जाता है कि इनकी कृपा जिसके ऊपर हो जाती है उसका जीवन खुशियों से भर जाता है। और हम सभी जानते हैं कि इस दुनिया में सभी का भाग्य एक बराबर नहीं होता। किसी की अमीरी और उसकी गरीबी उसकी मेहनत पर निर्भर निर्भर करती है। अगर कोई गरीब पैदा हुआ तो वह अपनी मेहनत से अमीर बन सकता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो चाहे अमीर हो या फिर गरीब, उनके अंदर धन कमाने की चाहत बाकियों से अधिक होती है। ऐसे में हमारे ग्रह नक्षत्रों में कोई भी परिवर्तन होता है तो उसका असर कुछ राशियों पर सकारात्मक तो कुछ राशियों पर नकारात्मक पड़ता है। दोस्तों, आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक अब 8 नवंबर को ऐसा महादुर्लभ शुभ संयोग बन रहा है, जिसके कारण माँ लक्ष्मी जी कन्या राशि के जातकों आपके ऊपर मेहरबान हो रही हैं। दोस्तों, बता दें कि 8 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा है, देव दीपावली है और साथ ही इस दिन चंद्रग्रहण भी लगने जा रहा है। और दोस्तों, 8 नवंबर को सर्वार्थ सिद्धियोग और अमृत सिद्धियोग का निर्माण हो रहा है, जिसके कारण माँ लक्ष्मी जी अब कन्या राशि के जातकों आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करने वाली है।
माँ लक्ष्मी कृपा से आप लोगों को 8 नवंबर से विशेष लाभ होगा। किस्मत अब आपकी बदलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आपके घर में माता लक्ष्मी जी अब पधार रही हैं, जिससे आपके जीवन में अनेकों प्रकार की खुशियाँ आने वाली है। आपको अनेकों प्रकार के धन लाभ होंगे। माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब धन का लाभ होगा और लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपका मानसिक रूप से धार्मिक भावनाओं का उदय होगा। आपके लिए यह संयोग बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायक साबित होगा। आपके जीवन साथी के साथ संबंध मधुर होंगे। आराम करने के लिए आने वाले दिन आपके लिए बहुत ही शानदार रहेंगे। पति पत्नी कहीं बाहर घूमने भी जा सकते हैं। आपकी मुलाकात विलक्षण लोगों से हो सकती है। दोस्तों, ये दिन और आने वाले दिन आपके लव लाइफ के लिए बहुत ही उचित साबित होंगे। शादीशुदा लोगों के लिए यानी और भी ज़्यादा सुख साबित होंगे। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। कन्या राशि को माता लक्ष्मी कृपा से अब आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त करेंगे। कार्य क्षेत्र में अधिक से अधिक धन लाभ होगा। व्यापारियों के लिए भी काफ़ी खास रहेगा। व्यापारियों के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। नौकरी में प्रमोशन होगा। कार्य क्षेत्र में अधिक से अधिक धन लाभ होगा। कन्या राशि को माता लक्ष्मी कृपा से 8 नवंबर से राजे से ज़िंदगी जिएँगे। सुख सुविधा की वृद्धि करेंगे। व्यापार नहीं चलता तो माता लक्ष्मी कृपा से व्यापार चलेगा और गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे। राजे से ज़िंदगी जिएँगे। घर में अनेक प्रकार के सुख सुविधा की वृद्धि करेंगे। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करेंगे। माँ लक्ष्मी कृपा से कन्या राशि को विशेष लाभ होता हुआ नज़र आएगा। व्यापारियों के लिए काफ़ी उचित साबित होगा। धन लाभ के योग बनेंगे। लगातार आमदनी बढ़ेगी। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक धन लाभ होता हुआ नज़र आएगा। यानी कि इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त होगी। बहुत ही महत्वपूर्ण अवसर आपको प्राप्त होंगे। लगातार आमदनी बढ़ेगी। कुछ अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। नई जिम्मेदारियाँ बढ़ सकती है। कारोबार से रिलेटेड कोई महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त हो सकते हैं। धन की स्थिति, कारोबार की स्थिति में विशेष लाभ होता हुआ नज़र आएगा। आमदनी के स्रोत बढ़ने से मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। कुछ अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। लाभ के योग बने रहेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी। माँ लक्ष्मी कृपा से कन्या राशि को अब 8 नवंबर से ज़िंदगी में बदलाव देखने को मिलेगा। कई महत्वपूर्ण काम बनेंगे, अधूरे कार्यों को पूरा करने का मन बना सकते हैं। साथ ही साथ वैवाहिक जीवन में संतान को लेकर खुशियाँ प्राप्त होंगी। संतान की तरक्की से और संतान की कामयाबी से आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। मन काफ़ी हर्षोल्लासित रहेगा। इसमें आप जो भी काम करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। कार्य क्षेत्र में अधिक से अधिक धन लाभ होता हुआ नजर आएगा। व्यापारियों के लिए काफ़ी खास रहेगा। धन संपत्ति का लाभ मिलेगा। कार्यों में तेजी से आपको मुनाफा प्राप्त होगा। लाभ की स्थिति बनी रहेगी। लगातार आमदनी बढ़ेगी। इसमें आप जो भी कार्य करेंगे सफलता अवश्य कदम चूमेगी। बता दें कि आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी सराहनीय होंगे। कन्या राशि को माँ लक्ष्मी कृपा से दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त होगी। कार्यों में चली आ रही परेशानियाँ दूर होगी। अच्छे लाभ के योग बने रहेंगे। लगातार आमदनी बढ़ेगी।
इसमें आप जो भी कार्य करेंगे सफलता अवश्य मिलेगी। आपके द्वारा लिया गया निर्णय काफ़ी सराहनीय होगा। कार्य क्षेत्र में आपको लाभ होगा। महत्वपूर्ण सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, क्योंकि इसमें आप जो भी कार्य करेंगे सफलता अवश्य कदम चूमेगी। व्यापारी वर्ग के लिए भी काफ़ी खास रहेगा। धन संपत्ति में लाभ होगा। कार्य में चली आ रही परेशानियां दूर हो जाएगी। इसमें आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त करेंगे। कार्यों में भी आपको विशेष लाभ होगा। माँ लक्ष्मी कृपा से आपके यात्राओं के योग बन रहे हैं। हालांकि इसमें विदेश जाने के शुभ समाचार मिलेंगे और माँ लक्ष्मी कृपा से घर में नई जॉब लगेगी। नई जॉब लगने से मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। बैंक से लोन वगैरह मंजूर होगा। साथ ही रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। लॉटरी सट्टा से लाभ होगा। इनकम आय में वृद्धि होगी। कार्य क्षेत्र में अधिक से अधिक धन लाभ होता हुआ नजर आएगा। व्यापारी वर्ग के लिए काफ़ी विशेष रहेगा और इसमें प्रेम जीवन में खुशियाँ, लव लाइफ अच्छी रहेगी। स्टूडेंट के लिए भी अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों के लिए काफ़ी खास रहेगा। लव लाइफ भी अच्छी रहेगी। लव पार्टनर को आज कुछ गिफ्ट वगैरह उपहार स्वरूप दे सकते हैं। साथ ही महत्वपूर्ण सफलता मिलने के योग भी बन रहे हैं। कार्य क्षेत्र में अधिक से अधिक धन लाभ होगा। लगातार आमदनी बढ़ेगी। कुछ महत्वपूर्ण यानी सफलता मिलेगी। लगातार आय बढ़ने से भी मन काफ़ी प्रसन्न होता हुआ दिखाई देगा। माँ लक्ष्मी कृपा से अब आपकी आमदनी बढ़ेगी। इसीलिए तो कहा है कि कन्या राशि को मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार। 8 नवंबर से राज्य से ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा। दोस्तों, 8 नवंबर से आपकी ज़िंदगी में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। नए बदलाव के साथ ज़िंदगी की शुरुआत होगी। तो दोस्तों, कन्या राशि को वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। जय शनिदेव, जय माँ लक्ष्मी।